अस्सलाम वालेकुम, हाजिर हूँ अपने नई वीडियो के साथ। तो आज का हमारा topic number 5.4 properties of liquid का चौथा टॉपिक Frezzingpoint. इससे पहले तीसरा टॉपिक हमने बॉइलिंग पॉइंट पढ़ा था। तो आए Frezzingpoint को समझते हैं, ठीक है। तो बॉइलिंग पॉइंट में क्या था बेटा, vapour pressure of liquid equal होता था एटमॉस्फेरिक प्रेशर या एक्सटर्नल प्रेशर के। तो Frezzingpoint में क्या होता है बेटा, the temperature at which the vapour pressure of a liquid, the temperature at which the vapour pressure of a liquid, ठीक है, वहाँ पे भी ऐसा ही था, vapour pressure of a liquid state become equal to the vapour pressure of its solid state, ठीक है। जैसे कि आप जानते हैं भाई लिक्विड के वेपर प्रेशर होते हैं, ठीक है। अब इसी तरह सॉलिड अगर कोई चीज़ है, किसी चीज़ को हमने सॉलिडिफाई कर दिया है यानी सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट कर दिया है, लेकिन उसमें भी वेपर प्रेशर मौजूद होंगी, लेकिन काफ़ी हद तक होंगी, ऐसा नहीं है कि वेपर प्रेशर मौजूद नहीं होंगी। तो सॉलिड चीज़ों में वेपर प्रेशर होगा, लिक्विड में भी वेपर प्रेशर होगा, ठीक है ना, बात समझ में आ रही है आपको। तो सॉलिड स्टेट में भी वेपर प्रेशर होगा, अब वो चाहे ज़ीरो हो या उससे ज़्यादा हो, तो हर चीज़ में डिफरेंट डिफरेंट सॉलिड में डिफरेंट डिफरेंट वेपर प्रेशर पाया जाएगा, लेकिन वो तादाद में बहुत कम होगा, ठीक है, वेपर प्रेशर बहुत कम होगी। Clear. The temperature at which the vapour pressure of a liquid state, ठीक है, लिक्विड स्टेट का वेपर प्रेशर जब बराबर हो जाए किसके, vapour pressure of its solid state, ठीक है। वाटर है जो लिक्विड स्टेट में, उसके अंदर कोई वेपर प्रेशर है, ठीक है, मिसाल के तौर पर अगर उसका वेपर प्रेशर घट के, ठीक है, आइस के वेपर प्रेशर के बराबर हो जाए, आइस क्या होता है बेटा, सॉलिड होता है, तो आइस के वेपर प्रेशर के इक्वल हो जाए तो उसको हम क्या कहते हैं बेटा, Frezzingpoint कहते हैं। और Frezzingpoint पे क्या होता है बेटा, कोई भी लिक्विड कन्वर्ट हो जाता है सॉलिड स्टेट में, समझ में आ रही है, कोई भी लिक्विड कन्वर्ट हो जाता है सॉलिड स्टेट में, तो उसको हम क्या कहते हैं बेटा, Frezzingpoint कहते हैं। मेल्टिंग पॉइंट क्या होता है, जब कोई सॉलिड जैसे ही मेल्ट होना शुरू हो जाए वो क्या होता है बेटा, मेल्टिंग पॉइंट होता है। और कोई लिक्विड जैसे ही फ्रीज होना शुरू हो जाए वो क्या होता है बेटा, Frezzingpoint होता है। तो उसी तरीके से वाटर का Frezzingpoint क्या आप जानते ही होंगे, वो है बेटा ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड, एफ टी यानी Frezzingpoint. और वाटर का बॉइलिंग पॉइंट क्या है वो भी आप जानते होंगे, वो क्या है बेटा, हंड्रेड डिग्री सेंटीग्रेड। क्लियर है। तो आइए, तो the temperature at which the vapour pressure of a liquid state equal to the vapour pressure of its solid state. तो सॉलिड स्टेट की भी क्या होता है बेटा, वेपर प्रेशर होती है लेकिन बहुत कम होती है, ठीक है। तो उसको हम क्या कहते हैं बेटा, Frezzingpoint कहते हैं। तो एट this temperature और Frezzingpoint वाली टेम्परेचर में liquid and solid, liquid and solid coexist, ठीक है। तो फिर इस Frezzingpoint के टेम्परेचर में लिक्विड और सॉलिड दोनों एग्जिस्ट कर सकते हैं। तो मिसाल के तौर पर वाटर है लिक्विड स्टेट में, टेम्परेचर कम हो रहा है, कम हो रहा है, ज़ीरो डिग्री आया, तो अचानक तो सारा वाटर कन्वर्ट थोड़ी हो जाएगा सॉलिड स्टेट में, बाहर भी एनर्जी मौजूद होती है, एनर्जी का चेंज हर वक्त चल रहा होता है, ठीक है ना। तो हर चीज़ें इक्विलिब्रियम में आना चाहती हैं।
तो क्या है बेटा, इस, इस टेम्परेचर लिक्विड और सॉलिड दोनों एग्जिस्ट करेंगे, तो इसको हम क्या कहते हैं बेटा, डायनेमिक इक्विलिब्रियम कहते हैं। समझ में आ रही बात? तो हाथ क्या है, लिक्विड कन्वर्ट हो रहा है आइस में, आइस कन्वर्ट हो रहा है लिक्विड में, लिक्विड कन्वर्ट हो रहा है आइस में, आइस कन्वर्ट हो रहा है लिक्विड में, तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड पर। तो at this temperature liquid and solid coexist in dynamic equilibrium. तो डायनेमिक इक्विलिब्रियम का यही होता है कि डायनेमिक के मायने क्या होता है बेटा, मोशन, काम प्रोसेस हर वक्त चल रहा है लेकिन इक्विलिब्रियम में है, ना कोई चीज़ ज़्यादा हो रही है ना कोई चीज़ कम हो रही है, ठीक है ना। तो लिक्विड आइस में कन्वर्ट हो रहा है, आइस लिक्विड में कन्वर्ट हो रहा है, तो इसको हम क्या कहते हैं बेटा, डायनेमिक इक्विलिब्रियम कहते हैं। क्लियर? तो आइए कुछ फैक्टर्स हैं जो Frezzingpoint पर अफेक्ट करते हैं, उनको डिस्कस करते हैं, ठीक है। Freezing point depend on the temperature and intermolecular forces. तो इनके ऊपर Frezzingpoint डिपेंड करता है टेम्परेचर और इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स पे। तो इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस से ज़्यादा करता है, तो आइए इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस को समझते हैं। Molecules with strong intermolecular force, तो ऐसे मॉलिक्यूल जिनमें स्ट्रॉन्ग इंटरमॉलिक्यूलर फोर्स है, यानी वो मॉलिक्यूल्स करीब करीब है तो उनमें इंटर, इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस क्या है, ज़्यादा है, और वो मॉलिक्यूल जो दूर दूर हैं इनके दरमियान इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस कम है। तो molecules with strong molecular forces are pull together, तो ये क्या होंगे बेटा, पुल होंगे, एक दूसरे के करीब आएंगे, टू फॉर्म अ सॉलिड। तो आप जानते हैं बेटा गैसेस में जो मॉलिक्यूल होते हैं वो दूर दूर होते हैं, लिक्विड में करीब करीब और सॉलिड में और करीब करीब, ठीक है ना। जब गैस को हम कम सिलेंडर के अंदर क्या कर रहे होते हैं, कंप्रेस कर रहे होते हैं, तो वो कन्वर्ट हो जाता है लिक्विड स्टेट में। कभी आपने एलपीजी इस्तेमाल किया होगा जब गैसेस की शॉर्टेज हुई होगी, तो जब आप एलपीजी का सिलेंडर उठाते हो अंदर क्या मौजूद होता है बेटा, लिक्विड मौजूद होता है। क्या आपने कभी इसको गौर किया? लेकिन जब वो बाहर आता है, जब आप उसका वॉल खोलते हैं तो वो कौन से स्टेट में आता है बेटा, गैसेस स्टेट में आता है। समझ में आ रही बात? तो जब गैसेस के मॉलिक्यूल करीब आते हैं वो कन्वर्ट हो जाते हैं लिक्विड स्टेट में। तो इसी तरीके से molecule with strong intermolecular forces are pull together, तो मॉलिक्यूल्स करीब करीब आते हैं टू, टू फॉर्म अ सॉलिड। तो किस में कन्वर्ट हो जाता है बेटा, सॉलिड में। तो एट हाई टेम्परेचर, तो हाई टेम्परेचर जिसमें इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ज़्यादा होंगी, जिन मॉलिक्यूल्स में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ज़्यादा होंगी तो वो हाई टेम्परेचर में भी क्या हो जाएंगे बेटा, फ्रीज हो जाएंगे। हाई टेम्परेचर में उनका क्या होगा, Frezzingpoint कहला सकता है। समझ में आ रही बात? वाटर का तो जीरो डिग्री सेंटीग्रेड, लेकिन डिफरेंट चीज़ों का डिफरेंट होगा। जैसे कि एक मिसाल यहाँ पे देखते हैं तो देखा जाए तो 16.6 थोड़ा सा हाई है, 16.6 डिग्री। तो ये क्या है बेटा, Frezzingpoint है एसिटिक एसिड का, 16.6 डिग्री सेंटीग्रेड। तो ये हाई टेम्परेचर माना जा सकता है, ऐसा नहीं कि इसको लो टेम्परेचर माना जाए, ठीक है। तो लेकिन वाटर का जीरो डिग्री होता है। तो जिस मॉलिक्यूल में इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ज़्यादा होंगी तो उनका जो, उसका जो Frezzingpoint का टेम्परेचर होगा वो क्या होगा बेटा, हाई टेम्परेचर होगा। क्लियर? अब उसी तरीके से molecules with lower intermolecular force, जैसे कि इसके अंदर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस वीक है तभी इसकी मॉलिक्यूल्स दूर दूर हैं। तो molecules with lower intermolecular forces solidify on more lower temperature.
On more lower temperature. समझ में आ रही बात? जब टेम्परेचर ज़्यादा लो होगा, जिनके दरमियान इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस बहुत वीक होंगी, मॉलिक्यूल्स बहुत दूर दूर होंगे, वो जो सॉलिडिफाई होंगे किसमें होंगे बेटा? मोर लो टेम्परेचर में, यानी टेम्परेचर नेगेटिव पे जाएगा। तो नेगेटिव टेम्परेचर क्या होता है बेटा? लो टेम्परेचर होता है। दर्जा हरारत और गिरेगा तब जाके वो सॉलिडिफाई होंगे, जिनके दरमियान इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस वीक होंगी। क्लियर? तो एग्जाम्पल देख लीजिए ज़रा कुछ Frezzingpoint की, जैसे एक बेंजीन है तो इसका जो Frezzingpoint है वो आपके पास है 5.12 डिग्री सेंटीग्रेड, जो कि पॉजिटिव में है, ठीक है ना। तो वाटर इथाइल अल्कोहल जिसको इथेनॉल भी कहते हैं, ठीक है, बहुत इसका नाम सुनेंगे तो आपको इसके बारे में पता होना चाहिए। तो इसका Frezzingpoint क्या है बेटा? Minus one one four degree centigrade. समझ में आ रही बात? अगर अल्कोहल को आप खुला छोड़ दो तो ये वेपराइज हो जाता है। क्या हो जाता है? वेपराइज। समझ में आ रही बात? बेंजीन भी हो गया, ठीक है। तो इसके अलावा ज़रा आप इसको देखिए, वाटर को, वाटर का जो Frezzingpoint है वो क्या बेटा? ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड। तो ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड में ये फ्रीज हो जाता है, लेकिन ऐसा नहीं पूरा हो जाएगा, लिक्विड ही पाया जा सकता है ज़ीरो डिग्री सेंटीग्रेड पे, ठीक। एसिटिक एसिड की Frezzingpoint 16.6 डिग्री सेंटीग्रेड और मरकरी, अ, three thirty eight, minus thirty eight point eight three. और मरकरी क्या बेटा? एक ऐसा मेटल है जो रूम टेम्परेचर में कौन से स्टेट में पाया जाता है? मेटल तो है लेकिन कौन से स्टेट में पाया जाता है रूम टेम्परेचर में? लिक्विड स्टेट में पाया जाता है। लेकिन इसके अलावा और मेटल से वो किसमें पाया जाता है? सॉलिड स्टेट में पाया जाता है, ठीक है ना। तो मेटल को भी आप वेपर में कन्वर्ट कर सकते हैं, बस शर्त ये कि आपको टेम्परेचर चेंज करना पड़ेगा, क्या उसकी डिज़ायर टेम्परेचर है, ठीक है। तो मरकरी का जो बेटा Frezzingpoint क्या है? Minus thirty eight point eight three degree centigrade. और इसका मेल्टिंग पॉइंट क्या है बेटा? Three forty six degree centigrade था। क्लियर? मेल्टिंग पॉइंट नहीं, बॉइलिंग पॉइंट, ठीक है। सल्फ्यूरिक एसिड के जो आगे Frezzingpoint है वो 103 डिग्री सेंटीग्रेड, यानी ये हो सकता है गलत हो, यहाँ पे माइनस होगा, ठीक है, शायद मुमकिन है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या है आपके पास? अगला है आपके पास ब्रोमीन, और ब्रोमीन की जो है बेटा आपके पास Frezzingpoint है वो minus seven point two degree centigrade. तो हर मॉलिक्यूल्स की अलग अलग पाई जाती है क्योंकि उनकी नेचर्स अलग अलग होती हैं, लेकिन हमें थोड़ी बहुत मालूमात इसके बारे में करनी है Frezzingpoint क्या होता है। तो उम्मीद करते हैं आप Frezzingpoint के बारे में समझ गए होंगे। वेपर प्रेशर ऑफ लिक्विड जब बराबर हो जाए, vapour pressure of its solid state, उसी के सॉलिड स्टेट के वेपर प्रेशर के बराबर हो जाए तो उसको Frezzingpoint कहते हैं। इस टेम्परेचर में कोई लिक्विड क्या हो जाता है बेटा? कूल्ड हो जाता है और सॉलिड स्टेट में कन्वर्ट हो जाता है। तो उम्मीद करते हैं आपको Frezzingpoint और उसके फैक्टर्स का टॉपिक समझ में आ गया होगा। तब तक के लिए इजाज़त दीजिएगा, अल्लाह हाफिज़।